इससे पहले कि आज की एडिटोरियल की चर्चा मैं करूं, सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कॉमन एरर्स को। तो पहला कॉमन एरर है, it does not requires any higher wisdom to know that there is a considerable risk to public health during massive religious gatherings in the midst of a pandemic. इसमें आपको एरर ढूंढना है। फिर से मैं repeat कर दे रहा हूँ, it does not requires any higher wisdom to know that there is considerable risk to public health during massive religious gatherings in the midst of a pandemic. आशा है आपने आंसर ढूंढ लिया होगा इसका कि कहाँ पर एरर है। अब मैं आपको हेल्प कर देता हूँ आंसर बता करके, ताकि आप अपना आंसर मैच कर सकें। तो जो आंसर के रूप में आप देखेंगे वो है, आपको बताया गया होगा किसी भी सेंटेंस में do, does या did helping verb की तरह रहता है, यानी सपोर्टिंग वर्ब की तरह रहता है, तो उसके बाद जो वर्ब आता है वो हमेशा we one में होता है। यानी जो ए रिक्वायर्स लिखा हुआ है ये गलत है, it does not require होगा ना कि रिक्वायर्स होगा। Do, does और did जैसे ही सेंटेंस में नज़र आ जाए, आप उसके बाद आने वाले वर्ब को देखेंगे। अगर वो वर्ब we one में है तो सही है, बट उसके अलावा कोई भी form में है, V two, V three, V four किसी में है तो गलत माना जाएगा। चलिए, एक कॉमन एरर हमारा क्लियर हो गया। अब देख लेते हैं दूसरे कॉमन एरर को। Kerala is one of the state whose daily numbers are causing concern and the easing of restrictions defies logic and flies in the face of science. Kerala is one of the state whose daily numbers are increasing and it is known to everyone. जैसा कि आपको पता होगा कि केरला में जो केसेस हैं कोविड नाइन्टीन के दिन पे दिन बढ़ते जा रहे हैं, और केरला किस लिए चर्चा में है अभी, उसकी भी चर्चा हम लोग कर लेंगे एडिटोरियल में। अभी आपको कॉमन एरर देखना है। तो मैं बता दूं इसमें जो एरर है, Kerala is one of the state लिखा हुआ है। याद होगा आपको कि कहीं भी वन ऑफ के बाद नाउन आता है तो कैसा नाउन होता है, हमेशा प्लूरल नाउन होता है, और वर्ब कैसा होता है, सिंगुलर होता है। यानी वन ऑफ के बाद आने वाला नाउन प्लूरल होगा और वर्ब कैसा होगा, सिंगुलर होगा। जैसे एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, one of the स्टूडेंट होगा या स्टूडेंट्स होगा, तो वन ऑफ द स्टूडेंट्स होगा। अब सवाल हैज़ कम या हैव कम, तो आंसर होगा हैज़, क्योंकि वन ऑफ द स्टूडेंट्स यानी छात्रों में से एक आया है, तो हैज़ कम ना, तो one of the students has come. Next है, तो इसमें जो एरर समझ में आ गया होगा आपको, Kerala is one of the state नहीं होगा, स्टेट्स होगा। The state government will be hard pressed to explain their decision to the top court. ये तो इजी है, आप बना सकते हैं, फिर से एक बार पढ़ लेते हैं। The state government will be hard pressed to explain their decision to the top court. यहाँ पे देख सकते हैं जो आया है वो जो ये दियर प्रोनाउन है, किसके लिए आया है, स्टेट गवर्नमेंट के लिए। तो ऐसे कंडीशन में इसके लिए दियर का नहीं, क्या यूज होना चाहिए, its, I T S, its decision, their decision नहीं, क्योंकि ये सिंगुलर है तो इधर प्रोनाउन भी सिंगुलर वाला ही होगा। तो आज के कॉमन एरर्स में आपने देखा कि फर्स्ट वाले में इट डज नॉट रिक्वायर्स लिखा हुआ है, वो रिक्वायर होगा। डू डज के बाद हमेशा, डू डज डिड के बाद हमेशा भी बनाता है। सेकंड वाले में वन ऑफ के बाद हमेशा plural noun and singular verb आता है, तो स्टेट्स हो जाएगा। और थर्ड वाले में आपने देखा कि स्टेट चूंकि सिंगुलर है, स्टेट गवर्नमेंट, तो उसके लिए जो प्रोनाउन यूज किया गया है देयर, उसको रिप्लेस कर देंगे इट्स से। आज का कॉमन एरर समाप्त हो। अब बात कर लें आज की एडिटोरियल की। जैसा कि आपको कॉमन एरर से झलक मिल गई होगी, ये कोविड नाइन्टीन से ही रिलेटेड है, आपने जब पढ़ा होगा तो आपने समझ लिया होगा। अब देखते हैं आखिर है क्या इस मामले को लेकर के। तो हमारे देश में एक बहस छिड़ गई है, एक और राइट टू लाइफ है, ज़िंदगी जीने का अधिकार, और दूसरी तरफ जो आ गया है राइट टू रिलीजन या कह लो फेथ, आस्था और जीवन के बीच में अब कंपैरिजन हो रहा है। कंपैरिजन कहने का मतलब ये हुआ कि दोनों के बीच में तुलना हो रहा है कि कौन सुपीरियर है, आस्था हेल्थ के ऊपर हावी है या फिर स्वास्थ्य यानी हेल्थ आस्था के ऊपर हावी है। ये सारी चर्चाएं चल रही हैं। कई ऐसी सरकारें हैं जहां वो किसी भी धार्मिक सेंटिमेंट को ख़राब नहीं करना चाहती, उसको भड़काना नहीं चाहती है और सबकी कद्र करना चाहती है ताकि उसको ज़्यादा से ज़्यादा वोट मिल पाए। इसलिए कई ऐसे धार्मिक आयोजन को लेकर के सरकार स्पष्ट अपना इरादा जाहिर नहीं कर पाती है, जिसके कारण दिक्कत होती है। जैसे हाल फिलहाल के दिनों में जब जनवरी में कुंभ मेला का आयोजन हुआ तो कहा जाता है कि यहाँ ये जो है वो हैवी स्प्रेडर बना देश में, यानी देश में कोरोना फैलाने का काम इसी ने किया। तो कई जो धार्मिक आस्था में विश्वास रखते हैं उनके लिए ये स्टेटमेंट बहुत ही कड़वा लगता होगा सुनना कि कुंभ के वजह से कोरोना फैल गया। उसी प्रकार कई ऐसे मुस्लिम संगठन के द्वारा भी मीटिंग्स बुलाए गए थे पिछली बार और इसकी आलोचना होती होगी, तो जो मुस्लिम समुदाय के लोग होंगे उनको बुरा लगता होगा कि कैसे ऐसे धार्मिक भावना को मेरा ऐसे कर रहा है। तो इन सारे चीज़ों के बीच में आज का एडिटोरियल है जिसकी चर्चा होगी कि ये है किसके ऊपर, कैंसलेशन ऑफ कांवड़ यात्रा। आप देख सकते हैं यहाँ पे कांवड़ यात्रा को उत्तराखंड और यूपी में, उत्तराखंड तो पहले ही, लेकिन अब यूपी में भी इसको कैंसिल कर दिया गया है। तो इसलिए इसका तो, हेडिंग ही दिया गया है हेल्थ मतलब होता है स्वास्थ्य, एबव फेथ, फेथ का मतलब यहाँ पे आस्था, यानी हेल्थ, हेल्थ को यानी स्वास्थ्य को आस्था के ऊपर रखा गया है यहाँ पे। यानी जिंदा रहेंगे तो कांवड़ यात्रा निकाल ही पाएंगे, और जिंदा ही नहीं रहेंगे तो फिर अगले बार भी नहीं निकाल पाएंगे, अभी ही चले जाएंगे। यानी यहाँ पे कहना यह है कि हेल्थ को प्रायोरिटी दी गई है, ज़्यादा तवज्जो दी गई है, किसके बजाय, आस्था के। चलिए आगे बढ़ देते हैं, क्या कहा गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। SC lays down a statutory principle, यानी एससी ने सामने रखा है, ले डाउन मतलब रखा है, सैल्यूटरी है, salutary principle that right to life must override religious sentiments. एक सही स्पष्ट सिद्धांत को रखा है, प्रिंसिपल मतलब सिद्धांत होता है। किसने, एससी ने क्या कहा है कि राइट टू लाइफ, जीने का जो अधिकार है, मस्ट ओवर राइट, ओवर राइट का मतलब क्या होता है, डोमिनेंट होना, ठीक है, उसके ऊपर होना, किससे, रिलीजियस सेंटिमेंट्स, यानी जीवन जीने का जो अधिकार है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है किससे, रिलीजियस सेंटिमेंट से, जो धार्मिक भावना है उससे। जिंदा रहेंगे तब बहुत सारा कांवड़ यात्रा अगले साल निकाल लेंगे, ये कहा गया। It does not require any higher wisdom to know, इसके लिए बहुत ज़्यादा बुद्धि की ज़रूरत नहीं है। विजडम का मतलब क्या होता है, बुद्धि, बुद्धि, बुद्धि नहीं, और रिक्वायर का मतलब क्या होता है, ज़रूरत। यानी इसके लिए कोई ज़्यादा बुद्धि की ज़रूरत नहीं है, विद्वता की ज़रूरत नहीं है। टू नो दैट, ये जानने के लिए, there is a considerable risk to public health, यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रिस्क है, किसको, पब्लिक हेल्थ को। During massive religious gatherings, massive मतलब होता है बड़ा, रिलीजियस मतलब धार्मिक, और गैदरिंग्स मतलब होता है भीड़ भाड़। यानी जब बड़े पैमाने पर धार्मिक भीड़ होंगे उसका क्या असर पड़ेगा, it will It will be a considerable risk to public health, public के हेल्थ के लिए एक बहुत बड़ा रिस्क के रूप में उभरेगा। In the midst of a pandemic, और तब जब अभी हम लोग पैंडेमिक के बीच में हैं, यानी पैंडेमिक के बीच में अगर कोई बड़ा रिलीजियस गैदरिंग्स होता है पैंडेमिक के बीच में, यानी पैंडेमिक के समय अगर कोई बड़ा रिलीजियस गैदरिंग्स होता है तो it will cause risk to public health, इससे पब्लिक के हेल्थ पे बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ेगा, रिस्क हो, खतरा होगा उनके लिए। और ये समझना तो इसके लिए समझने के लिए कोई बहुत ज़्यादा विद्वान होने की ज़रूरत नहीं है, ये सब कोई जानते हैं। एट फिर भी ये सब जानते हैं, इसके बावजूद भी it took some prodding by the Supreme Court for Uttar Pradesh to cancel the annual Kanwar Yatra. ये जानने के बावजूद भी it took some prodding, prodding का मतलब होता है उकसाना पड़ा, है ना, यानी यहाँ पे उत्तर प्रदेश की सरकार को उकसाना पड़ा और स्वतः इस बात को नहीं सोच पाई कि इससे दिक्कत आएगी, इसके लिए सुप्रीम कोर्ट को उसको उकसाना पड़ा। प्रोड करना मतलब उकसाना होता है, स्टिमुलेट करना। For Uttar Pradesh to cancel annual Kanwar Yatra, यानी सुप्रीम कोर्ट को उकसाना पड़ा उत्तर प्रदेश की सरकार को कि आप कांवड़ यात्रा को क्या करो, कैंसिल करो। The yatra in which Kanwariyas devotees of Shiva make a pilgrimage to collect water from the Ganga. होता क्या है कांवड़ यात्रा में कि जो कांवरिया हैं या फिर जो डिवोटी कह लो शिव के, शिव के जो भक्त हैं, डिवोटीज का मतलब क्या होता है, भक्त, तो शिव के भक्त हैं वो क्या करते हैं, यात्रा करते हैं। मेक अ पिलग्रिमेज का मतलब क्या होता है, तीर्थ यात्रा करना। To collect water from Ganga, Ganga से पानी पहले कलेक्ट करते हैं। Was not held last year due to COVID nineteen, वो पिछले साल नहीं हो पाया था कोविड नाइन्टीन की वजह से, यानी पिछले साल का भी कांवड़ यात्रा जो है कोरोना वायरस का शिकार हो गया था, उसकी भेंट चढ़ गया था, यानी पिछले साल भी ये organize नहीं हो पाया था। This year it was scheduled to start on July twenty fifth, और इस साल जो है वो ट्वेंटी फाइव फिफ्थ जुलाई को ये स्टार्ट होने वाला था, ऐसा शेड्यूल्ड था। Uttar Pradesh chief minister Yogi Adityanath appeared keen, Uttar Pradesh के मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ हैं वो ऐसा प्रतीत होते थे कि वो उत्सुक हैं that the that the pilgrimage be held this year, इस साल उनको लग रहा था कि ये यात्रा होना चाहिए, यानी वो उत्सुक नज़र आ रहे थे इस मामले को लेकर के। And had convened a meeting on July nine, और इस मामले में नौ जुलाई को उन्होंने एक मीटिंग बुलाई थी। कन्वीन अ मीटिंग का मतलब होता है मीटिंग बुलाना।
To discuss preparations and security arrangements. क्यों बुलाई थी? क्योंकि उनको डिस्कस करना था प्रिपरेशन, क्या प्रिपरेशन चल रहा है, तैयारियां चल रही थी, और सिक्योरिटी का क्या मैटर है, यानी सुरक्षा के मानक को देखा जा रहा था, उसकी व्यवस्था को भी देखना था। तो जुलाई नाइन को मीटिंग बुलाई गई थी योगी आदित्यनाथ के द्वारा इस मामले को लेकर के, क्योंकि, क्योंकि योगी आदित्यनाथ इस बार उत्सुक थे इस आयोजन को लेकर। उसमें अरेंजमेंट्स के साथ साथ क्या था, अलोंग विथ मतलब साथ साथ, putting measures in place to avoid the spread of COVID nineteen infection. इस मीटिंग में ये भी डिस्कस करना था कि क्या-क्या कदम उठाए जाएंगे, ठीक है, अवॉइड करने के लिए spread of COVID nineteen infection, यानी कोविड नाइन्टीन इन्फेक्शन को अवॉइड करने के लिए क्या-क्या सा, क्या-क्या कदम उठाए जा सकते हैं, उसके बारे में इस मीटिंग में चर्चा होने वाली थी। हाउएवर, हालांकि, हालांकि द कोर्ट वाज perturbed का मतलब क्या होता है, परटर्ब्ड है, इसका मतलब होता है डिस्टर्ब्ड, चिंतित कह लो, चिंतित, concerned by reports of the plan to conduct the yatra, यानी जो कोर्ट था वो क्या था, वो डिस्टर्ब्ड था, चिंतित था, concern था, किसको लेकर के, जो उसके पास रिपोर्ट्स आई थी कि इस बार प्लानिंग हो रही है कंडक्ट यात्रा, यानी आत-, यात्रा को कंडक्ट करने की, शुरू करने की प्लानिंग हो रही थी। ये जैसे ही रिपोर्ट कोर्ट के पास पहुंचा तो कोर्ट क्या हो गई, चिंतित हो गई। और रिजल्टिंग इन, तो इसका परिणाम क्या हुआ, रिजल्ट इन का मतलब परिणाम होना, the initiation of suo motu proceedings. Suo motu का मतलब क्या होता है, स्वतः संज्ञान लेना, स्वतः संज्ञान लेना, यानी कोर्ट खुद से उस पर क्या करती है, अपना संज्ञान लेती है। तो इसका हो गया कि एक शुरुआत हो गई किसका, स्वतः संज्ञान लिया गया इस proceedings में, यानी सुप्रीम कोर्ट ने खुद इस फैसले को लेकर के यानी योगी आदित्यनाथ के खिलाफ खड़ी हो गई। और उसने क्या कहा भाई, disagreeing with even the idea of a symbolic yatra in deference to religious sentiment. कहा गया कि यहाँ तक वो यात्रा की बात छोड़ दो, यहाँ पे अगर सिंबॉलिक भी यात्रा कर रहे हो, यानी सिंबॉलिक का मतलब होता है प्रतीकात्मक, तो अगर प्रतीकात्मक यात्रा भी है उसको लेकर के भी ये जो सुप्रीम कोर्ट है वो डिसएग्री है, सहमत नहीं है। In deference to religious sentiment, deference का मतलब होता है सम्मान, यानी धार्मिक भावनाओं के सम्मान में सुप्रीम कोर्ट जो है यहाँ तक कि सिंबॉलिक, अगर ऐसा कोई आइडिया लेकर के आता है कि सिंबॉलिक यात्रा निकालेंगे, उसको लेकर के भी वो डिसएग्री है। यानी सिंबॉलिक यानी प्रतीकात्मक भी अगर निकाल रहे हो तो उससे भी सुप्रीम कोर्ट खफा है। The court had reiterated a principle, court ने बार बार, रिटरेटेड का मतलब दोहराया, दोहराया क्या दोहराया, एक सिद्धांत को दोहराया। वो सिद्धांत क्या है, that that is being observed, observed in most places, so अधिकांश जगहों पे माना जा रहा है, ऑब्जर्व किया जा रहा है। The idea that the health of the public and their right to life are paramount. और ये प्रिंसिपल सिद्धांत क्या है जो कई जगहों पे अपनाया जा रहा है, वो ये है कि द आइडिया, ये आइडिया है that the health of the public, public का जो स्वास्थ्य है, and their right to life, उनके जीने का जो अधिकार है, आर paramount, यानी सबसे ऊपर है, सुपीरियर है। paramount का मतलब क्या होता है, सुपीरियर है। ऑल, ऑल अदर सेंटिमेंट्स, इसके अलावा जितने भी भावनाएं हैं, अल्बेट का मतलब क्या होता है, अल्बेट का मतलब ऑल्दो या हाउएवर रिलीजियस हो सकता है, आर सब सर्विएंट, सब सर्विएंट का मतलब होता है उसके अधीन है, to this most basic fundamental right, यानी और भी किसी तरह का सेंटिमेंटल सेंटिमेंट्स है, जैसे रिलीजियस सेंटिमेंट हो गया, ये सब किसके अधीन है, बेसिक फंडामेंटल राइट्स, जो बेसिक फंडा मूलभूत जो अधिकार है उसके अधीन है, उससे आगे नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे जो वर्ड है ये वाला नोट कर लीजिएगा। सब सर्विएंट का मतलब क्या हुआ, अधीन। The court had observed on July 16, जो कोर्ट है 16 जुलाई को ऑब्जर्व किया, while giving the state government time till July 19, क्या करते हुए, giving the state government time till July 19 to call off. Call off का मतलब होता है कैंसिल करना, the gatherings on its own, यानी कोर्ट ने 16 तारीख को इस मामले में सुनवाई की और उसने स्टेट गवर्नमेंट यानी राज्य सरकार को टाइम दिया 19 जुलाई तक कि आप इसको कैंसिल करो। The Uttarakhand government had earlier cancel the yatra in its territory, जो उत्तराखंड के जो गवर्नमेंट है उसने पहले ही कैंसिल कर दिया था इसकी यात्रा को अपने टेरिटरी में, यानी अपने एरिया में, अपने रीजन में, अपने क्षेत्र में।
Rightly heeding warnings by expert that such large gatherings posed a major risk. और ये यात्रा यानी उत्तराखंड ने यात्रा कैंसिल क्यों कर दिया? क्योंकि वहाँ के जो एक्सपर्ट्स थे उन्होंने वार्निंग दी थी कि इस तरह से अगर गैदरिंग करोगे तो that will posed a major risk, it will cause a major risk, एक बहुत बड़ा रिस्क होगा amidst fears and expectations of the third wave. जो डर है अभी और एक्सपेक्टेशन आशा है कि थर्ड वेव ना आ जाए, ठीक है, इसके बीच में अगर इस तरह की गैदरिंग करेंगे तो स्थिति क्या हो सकती है, रिस्की हो सकती है। ये वार्निंग दिया गया था एक्सपर्ट्स के द्वारा, किसको दिया गया था? तो उत्तराखंड के, और उस उत्तराखंड के जो, अ, गवर्नमेंट है, ऐसा कह लो, जो सरकार है, उसने राइटली हीड किया। हीड का मतलब होता है जो कहा उसको मान लिया, तो वार्निंग पे ध्यान दिया और उसने यात्रा को कैंसिल कर दिया। Uttar Pradesh was helped by the various Kanwar Sangh that offered to avoid taking out the yatra this year too. Uttar Pradesh की जो सरकार है उसकी, उनकी मदद की गई किसके द्वारा? कई कांवर संघ थे, कांवर यात्रा निकालने वाले जो संघ थे उन्होंने मदद की और कहा, एक ऑफर दिया कि आप इस साल भी पिछले साल की तरह कांवर यात्रा को अवॉइड कर सकते हैं, इसमें हम लोग कोई आपको जोर ज़बरदस्ती करने वाले नहीं हैं। यानी जब कांवर संघ खुद तैयार है तो यूपी की सरकार के लिए तो दिक्कत होने वाली बात ही नहीं। Despite the fact that the organization of the Kumbh Mela earlier this year was seen as responsible for surge in infection in the run-up to the disastrous second wave that overpowered the country's health system for the four weeks. कहा जा रहा है कि डिस्पाइट द फैक्ट, ये सच्चाई को जानते, जानने के बावजूद, इस सच्चाई के बावजूद, जानना के जानना नहीं है इसमें, इस सच्चाई के बावजूद कि जो ऑर्गेनाइजेशन हुआ था कुंभ मेला का earlier this year was seen, इसको देखा गया था एज रिस्पॉन्सिबल, जिम्मेवार, फॉर अ सर्ज, सर्ज का मतलब होता है बढ़ोतरी, इन इन्फेक्शंस, यानी जो इस साल जनवरी महीने में कुंभ मेला का आयोजन हुआ था, ये फैक्ट जानते हुए कि इसके वजह से इन्फेक्शंस में सर्ज देखने को मिला है, बढ़ोतरी देखने को मिला था। In the run up to disaster second wave, किसकी ओर, जो कि ले गया कहाँ, रन अप मतलब उसकी ओर जाना, डिजास्टर्स मतलब हानिकारक होता है, विनाशकारी सेकेंड वेव की तरफ, जिसकी दैट ओवर पावर्ड, जो कि हावी हो गया था, ओवर पावर्ड का मतलब उस पर हावी हो जाना, डोमिनेंट हो जाना, The country's health system, country के हेल्थ सिस्टम को ही अपने कब्जे में ले लिया था, यानी पूरी तरह से उसको छत बिछत कर दिया था फॉर वीक्स, कई सप्ताहों के लिए। There are sections that believe that, कई ऐसे सेक्शंस हैं जो बिलीव करते हैं, ऐसा मानते हैं that rituals and gatherings associated with religious faith must be allowed. यानी हमारे ही देश में कई ऐसे बुद्धिजीवी लोग भी हैं जो ये मानते हैं कि जो रिचुअल्स हैं, रिचुअल्स का मतलब जो रीति रिवाज होते हैं या gatherings associated with religious faith होता है, जो धार्मिक भावनाओं के साथ जुड़े हुए कोई भी गैदरिंग्स होते हैं, मस्ट बी अलाउड, इसको अलाउ करना चाहिए विथ सम रेस्ट्रिक्शंस, कुछ रेस्ट्रिक्शन प्रतिबंध लगा करके। यानी ऐसे धार्मिक भावनाओं को आप कैद करके नहीं रख सकते हैं, उसको अलाउ करना चाहिए कुछ रेस्ट्रिक्शंस के साथ। ऐसे भी लोग हैं हमारे देश में जो मानते हैं। यानी गवर्नमेंट के लिए आसान फैसला लेना नहीं हो पाता है, क्योंकि कई ऐसे लोग हैं जो ये मानते हैं कि जो रिलीजियस फेथ, कोई भी रिचुअल्स है, ये सब अलाउ किया जाना चाहिए कुछ रेस्ट्रिक्शंस के साथ। वहीं दूसरे ओर जो एक्सपर्ट्स हैं हमारे देश के, या फिर सुप्रीम कोर्ट की बात कर लें, वो मानता है कि थर्ड वे, थर्ड वेव जो हमारे दरवाजे पे खड़ा है उसको अलाउ नहीं करना चाहिए कि फिर से आकर के वो तबाही मचाए, इसलिए ऐसे आयोजनों पर विराम लगना चाहिए, ऐसा मानना है। तो दो तबके हैं हमारे देश में जो बटे हुए हैं। अब आप खुद किस में आते हो आप समझ लो। आगे बढ़ते हैं। There may be a case for relaxations aimed at economic revival. कहा जा रहा है कि एक और केस हो सकता है रिलैक्सेशन से रिलेटेड जो है, यानी छूट देने की बात है, थोड़ा सा ढील देने की बात है। इसमें एक कहा जाता है कि इकोनॉमिक रिवाइवल चाहते हैं, यानी आर्थिक पुनर्जीवित उसको कहते हैं आर्थिक व्यवस्था को, तो उसके लिए थोड़ा तो ढिलाई देना पड़ेगा। And restriction of normalcy it must parts of the country, और जो रेस्टोरेशन ऑफ नॉर्मल नॉर्मेलिटी, यानी जैसे पहले था वैसा व्यवस्था हो जाए। In most parts of the country, अधिकांश जो देश के भाग है वहाँ, but there really is none when it comes to choosing between religious rights and the right to life and safety. कहा जा रहा है कि ऐसे केस हैं, कहा जाता है कि ऐसा केस भी है कि जहाँ पे रिलैक्सेशन एक एम है, एम का मतलब क्या हो सकता है, एक क्यों एक ऑब्जेक्टिव के तौर पे है कि आप इकोनॉमिक रिवाइवल के लिए, ठीक है, रेस्टोरेशन ऑफ नॉर्मेलिटी को क्या क्या कर सकते हो, बढ़ावा दे सकते हो in most part of the country, अधिकांश देश भागों में देश के। लेकिन जब सच्चाई का सामना होता है, देर रियली नन, ये सब खत्म हो जाता है जब बात आती है चूज करने की, किसके किसके बीच में, रिलीजियस राइट्स यानी धर्म का जो अधिकार है और right to life and safety, दोनों में से किसको चूज करोगे इसकी अगर बात आती है तो ऊपर में जो बात कही गई है वो सारा का सारा नन में बदल जाता है, उसका कोई वैल्यू नहीं रह जाता है। ज़िंदगी और सेफ्टी ज़रूरी ज़्यादा है या फिर रिलीजियस राइट, इसके बीच में अगर चुनने की बात होती है तो ऊपर में कही गई बातें, इसमें कहा गया था कि ये सारी चीज़ों को रेस्ट्रिक्शंस के साथ अलाउ करना चाहिए, वो सब नन में बदल जाता है, नथिंग में बदल जाता है। The easing of, ease of का मतलब होता है छूट देना। The easing of lockdown restrictions यानी लॉकडाउन के प्रतिबंधों में छूट देना। For three days in Kerala to help people celebrate Bakrid, तीन दिनों के लिए, कहाँ देखो यहाँ पे केरला में, to help people celebrate Bakrid, Bakrid celebrate करने के लिए केरला में तीन दिनों की ढील दी गई है। किसमें? रेस्ट्रिक्शंस में, लॉकडाउन के जो रेस्ट्रिक्शंस हैं वहाँ उसमें ढील दी गई है। Is a case in point, ऐसे मामलों में एक पॉइंट है। कहा गया ना कि रिलीजियस जो सेंटिमेंट्स के आगे सरकारें भी झुक जाती हैं, और आपको पता होगा कि केरला में अभी जो है कोरोना वायरस के केसेस वो दिन पे दिन बढ़ते जा रहे हैं। ऐसी स्थिति में भी सरकार अपने आप में अपने फैसले पे कायम नहीं रह पाई और इसको रेस्ट्रिक्शंस में ढील देनी पड़ी तीन दिनों के लिए बकरीद सेलिब्रेट करने के लिए। It has attracted justified criticism, और जिसकी वजह से इसने आमंत्रित कर दिया है, आकर्षित कर दिया है जस्टिफाइड क्रिटिसिज्म। जस्टिफाइड का मतलब होता है उचित और क्रिटिसिज्म का मतलब आलोचना, यानी कई जगहों पे इसकी आलोचना भी हो रही है। As any relaxation after a long spell of severe curbs will have to be based on a scientific assessment. ऐसा क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि कोई भी रिलैक्सेशन दिया जाता है, छूट दी जाती है after long spell of severe curbs, लंबे समय से जो सीवियर गंभीर कर्ब्स, कर्ब्स का मतलब क्या हुआ यहाँ पे, जो चढ़ाव था यानी केसेस में बढ़ोतरी हो रही थी, will have to be based on scientific assessment. ये जो होना चाहिए था वो साइंटिफिक असेसमेंट के बाद होना चाहिए था। Of the number of daily infections, यानी अगर वैज्ञानिक रूप से ये मूल्यांकन कर दिया जाए, असेसमेंट का मतलब मूल्यांकन करना, तो अगर साइंटिफिक ये असेसमेंट होता कि केसेस कम रहे हैं डेली, क्या केसेस आ रहे हैं, उसके बाद ही ऐसा रिलैक्सेशन का फैसला लेना चाहिए। ये नहीं किसी की धार्मिक भावना को देख करके ऐसा फैसला लेना चाहिए, ये कहना चाह रहा है। The rate of positivity, positivity and signs of abatement. कहा जा रहा है कि क्या-क्या चीज़ें देख करके फैसला लेनी, लेनी होती है। तो पहला scientific assessment for number of daily infection, कितने आ रहे हैं। State the rate of positivity, कितने पॉजिटिव केसेज आ रहे हैं। एंड साइन ऑफ अबेटमेंट, कितना कमी का कोई साइन है या नहीं है, कमी का कोई ऐसा संभावना है या नहीं है। अबेटमेंट का मतलब होता है लैक, कमी। ये सब चीज़ों को देख करके, यानी अगर डिक्रीज हो रहा है मामला तो सोच सकते हैं, अगर इंक्रीज कर रहा है तो ऐसे में आपको नहीं सोचना चाहिए। Kerala is one of the states whose daily numbers are causing concern. जैसा कि मैंने आपको बताया, केरला एक ऐसा राज्य है जहाँ पे जो केसेज हैं उसके नंबर्स हैं वो चिंता का विषय बना हुआ है। And the easing of restrictions, और अगर ईजिंग मतलब होता है ढील देना, किस चीज़ में, रेस्ट्रिक्शंस में, डिफाइज मतलब खारिज कर देता है इस लॉजिक को, and flies in the face of science, और साइंस के सामने ये उड़ करके निकल जाता है। यानी कहना ये चाह रहा है कि साइंस को ये वैल्यू नहीं दे रहा है, यहाँ पे किसको वैल्यू दे रहा है, ये रिलीजियस सेंटिमेंट्स को वैल्यू दे रहा है, धार्मिक भावनाओं को ज़्यादा वैल्यू दे रहा है। ये जानते हुए कि केरला में जो केसेस हैं वो कम नहीं रहे हैं, बढ़ रहे हैं, फिर भी इन सब रेस्ट्रिक्शंस को एक खारिज कर देता है इस लॉजिक को, और क्या करता है, वहाँ ढील दी जाती है। तो ये देखने को मिला यहाँ पे केरला में। The state government will be hard pressed to explain its decision to the top court. अब इसकी वजह से जो सरकार है उसको क्या किया जाएगा, उस पर जोर डाला जाएगा कि आप इस बात को एक्सप्लेन कीजिए कि आपने ऐसा डिसीजन क्यों लिया। Which will quite rightly demand much more than a routine clarification. और कहा जा रहा है लेखक के द्वारा कि which will quite rightly demand, बिल्कुल सही तरीके से मांग करेगा सरकार से, much more than a routine clarification than that the relaxations were accompanied by restrictions by instructions for maintaining the COVID nineteen protocol. यहाँ पे देखिए कितना, कितनी अच्छी बात कही गई है, यानी लेखक भी इस मामले में चिंतित हैं। वो कहते हैं कि कोर्ट, उम्मीद है उनको कि कोर्ट डिमांड करेगा ज़्यादा एक्सप्लेनेशन, ज़्यादा मांग करेगा, जो कि शुरू से क्या होता आया है कि बस इतना कह दिया जाता है कि रूटीन क्लैरिफिकेशन का मतलब होता है जो बार-बार कहा जाता है कोई चीज़ कि हाँ हाँ इसके वजह से ऐसा हुआ। कोई भी सरकार कोई भी आयोजन करती है तो एक लाइन जोड़ देती है कि क्या, कि कोरोना के प्रोटोकॉल को ध्यान में रखते हुए, उसको मानते हुए ऐसा करना, कोई माने या ना माने एक लाइन जोड़ दिया जाता है। तो वही यहाँ पे लेखक कह रहे हैं कि जो वो रूटीन क्लैरिफिकेशन नहीं चलेगा जो बार-बार आप बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं कि the relaxations were accompanied by instruction for maintaining the COVID nineteen protocol, है ना। यानी इंस्ट्रक्शन दे दी गई है कि कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल को फॉलो करते हुए आपको ये सारे काम करने हैं। यानी एकम्पनीड बाय का मतलब के साथ साथ, यानी जो रिलैक्सेशन तो मिला है लेकिन उसके साथ एक इंस्ट्रक्शंस भी है कि आपको कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल को मेंटेन करके रखना है। देखो, सरकार बचने के लिए अपना एक लाइन जोड़ देती है कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल को मानते हुए ऐसा करना है। तो इस तरह से आपने देखा कि आज का एडिटोरियल आपको जागरूक करने के लिहाज से भी इम्पोर्टेंट था और ये भी बतलाता है कि कई ऐसी सरकारें हैं जो धार्मिक भावनाओं के सामने अपना सर झुका लेती है और देश की चिंता किए बगैर वो अपना जो है वोट बैंक की राजनीति करना चाहती है। तो एक तरफ हमारा रिलीजियस फेथ है और दूसरी तरफ हमारे पास जीने का अधिकार है, जीने की स्वतंत्रता है और जीने की ज़रूरत है और सेफ्टी है हमारा। अब आपको चूज़ करना है कि आप सेफ्टी के पास साथ जाओगे या फिर अपने रिलीजियस के फेथ के साथ, जैसा आपका मन करे वैसा करें, बट देश के मिजाज के हिसाब से चलना ज़रूरी होगा। That's all for today. See you in the next video.